नमस्ते पहले दोस्तों टागेट कॉंपिट्यू एक्जाम के इस आउडियो सेशन में मैं आपका स्वागत करता हूँ Central and South Asia Connectivity Conference 2021 हाली में उजविकिस्तान की Capital ताशकन या उजविकिस्तान की सिटी ताशकन में ये सम्मेलन हुआ था रुजविकिस्तान ने उसकी मेजबानी की थे मद्य और दक्षिन आसियाई सेत्रियत कनेक्टिविटी उनकी चिनोतिया और आउसर या चालेंजिस एन अपॉस्टनिटी ये कॉंफरेंस का सब्जेक था अल्मोस्ट ये कॉंफरेंस मोर दन फोर्टीन कंट्रीज ने उसको अटेंड किया हमारे लिए एक्जामिनिशन के लिए इंपॉर्टन पॉइंट जरूर ये होगा कि इस सेंट्रल एसिया एंड साउथ एसिया कनेक्टिविटी कॉंफरेंस ने भारत की ओर से हमारे विदेश मंत्री डॉक्टर यस जैशंकर उन्होंने अटेंड किया और सेंट्रल एसिया और साउथ इसया को कनेक्ट करने के बारे में भारत का इरान में जो चबार पोर्ट वर्क इनोवेशन वर्क आउट हो रहा है उसके मद्दे नजर उन्होंने एकानोमिक ग्रोथ के लिए परिस्तान ने होस्टेड किया Central South Asia Connectivity Conference 2021 नेक्स्ट बुक आता है बैंक विट सोल बैंक विट सोल बैंक विट सोल सो यू आर इक्विटाज बैंक विट सोल इस बुक के जो रचिता है इसे वाने विट आईयस अधिकारी C.K. गरियाल दौरा इस बुक को लिखा गया है और ये C.K. गरियाल E.D.I.T. यहाँ पर E.D.I.T. का जो लॉंग फॉर्म है इक्विटास डेवलप्मेंट इनिसेटिव ट्रस्ट की वो फाउंडर ट्रस्ट है उन्होंने C.K. गरियाल ने इस बुक में इक्विटास या इडिट का जो थर्टीन लैक उमेन है इनको इंपावर करने में सशक्त बनाने में इक्विटास ने जो महिलाओं को उदार या लेंडीन दिया है उसके मद्देनजर ज़्यादा स्ट्रेज दिया है तो एक्विटास ने महिलाओं को सुश्मो उद्दिक स्तापित करने में मदद की है एक्जाम के पॉइंट ऑफ यू बैंक विट सोल एक्विटास इस बूग के रचिता या बूग के ऑथर कौन थे तो इस बूग के ऑथर थे सेवा निवरुत आईयस अधिकारी सी के गरियाल बैंक विट सोल एक्विटास ये मेंशन करता है लेंडिंग प्रॉपर्टी या लेंडिंग अबिलिटी ओफ इंपावर इंडिंग अबिलिटी इसिंसिली फॉर इंपावर्मेंट अफ वोमेंड बाइद एक्विटास एक्ष बात आती है नैशनल रिसर्च फाउंडेशन के नैशनल रिसर्च फाउंडेशन तो यहाँ यूनियन गवर्मेंट सरकार ने भारत में अनुसंधान परिस्थिती और उसके तंत्रों को मजबूत करने के लिए यन आर या जिसे रास्थिती है अनुसंधान फाउंडे बारत में अनुसंदान परिस्थिती की तंत्र को मजबूत करना इसका मेन अब्जेक्टिव है तो रास्टिय अनुसंदान फाउंडेशन ये रिसेर्च और डेवलोप्मेंट, अकेडिमीशन और इंडस्ट्री शायद आने वाले डीज में उनको कमबाइन करने की या लिंक करने की जरूर कोशिश करेगा अलमोस नेक्स फाउव येर के लिए इना यन आर यापके तहरत 15,000 करोर रुपे की अउदी को यहाँ पे प्रस्तावित किया है में उद्धिश शेक्षिनिक संस्ताओं विशेश रूप से विश्व विद्याले और महा विद्याले जहां अनुसंधान शम्ता वर्तमान में बहुत नैसन स्टेज में है अरंबिक चरण में है उस अनुसंधान को बढ़ावा देना, विकसित करना और सुविदा प्रदान करना है तो वट इस यनार्यप? यनार्यप स्टैंस फॉर दे नैशनल रिसर्च फाउंडेशन राष्टिय अनुसंधान फाउंडेशन ये भारत में आने वाले 5 years में हमारे लिए अनुसंधान परिस्तिती की तंत्र को बढ़ावा देने के लिए काम करेगा ये किस मिनिस्टर ने ऐलान किया उसका? हमारे जो यूनियन मिनिस्टर आफ एजूकेशन सी धर्मेंदर प्रदान ने राष्टिय सिक्षा नीती जिसे हम एन एपी नैशनल एजूकेशन पॉलिसी 2020 के तहत जो हम सेत्रिय भाषा में अधिक से अधिक उपयोग करने के लिए कदम बढ़ाने की जो सोच कर है इसके अंतर गत ये नैशनल रिसर्च फांडेशन काम करेगा नेक्स अकस्ती पिक्चर्स में है नासीर कमल नासीर कमल इसलिए पिक्चर्स में है कि काबिनेट ने डिरिक्टर जनरल BCAES इस पत के लिए उनकी नियुक्ति की है तो हमारे टाबिनेट ने इस रूप में उनको नियुक्ति किया है नासीर कमल इसलिए उन्हें नियुक्ति किया है BCAES जी CES किसके लिए स्टैंड होता है BCAES Bureau of Civil Aviation Security As it is Bureau of Civil Aviation Security तो Ministry of Civil Aviation के अंतरगत काम करती है Civil Aviation के अंतरगत काम करने वाली ये aviation के बारे में security को देखने की काम करती है जो 1978 में पंडे समीती नियुक्त की गेती उसकी सिपारिसिस थे हमने BCAES Bureau of Civil Aviation Security को नागरिक उड्डेन मंतरा लएकी एक वीन के तहत नागरिक उड्डेन सुरक्षा की दिखभाल करने के लिए हमने BCAES को स्ताफित किया था BCAES के Director General अगर कोन है तो उसका अंसर रहेगा नासिर कमल BCAES क्या है BCAES हमारे नागरिक उड्डेन मंतरा लएक का एक ब्रांच है या एक वीन है जो Civil Aviation की Security देखता है BCAES stand for Bureau of Civil Aviation Security इस बात आती है BCAES एड्डूरपा उन्होंने करनाटक के चिप मिनिस्टर का इस्तिपादी दिया है करनाटक का इस्तिपादेने के बाद हमें राज्यपाल कोन है ये भी याद होना चाहिए तो करनाटक के राज्यपाल थावर्चन गहरोत है और BCAES एड्डूरपा इस किस निर्वाचन सेत्र से विधायक है अगर ये जानना है तो करनाटक के सीमोगा जिले में सिकारी पूरा निर्वाचन सेत्र के ये विधायक है और इसके लिए हमारे कंस्ट्यूशन में कुछ प्राहुदान है सीम और गवर्णर के बारे में येस हमारे कंस्ट्यूशन के अनुसंधान 164 की तहत्त मुक्यमंत्री की अपॉइंट्मेंट या नियुक्ती राज्यपाल दौरा की जाएगी और अन्यमंत्री होगे उनकी नियुक्ती मुक्यमंत्री की सलहा से राज्यपाल करते हैं ये आता है आर्टिकल नंबर 164 पार्ट नंबर 6 में आता है चीप मिनिस्टर की अपॉइंट्मेंट गवर्णर करेंगे अधर मिनिस्टर की अपॉइंट्मेंट हमारे चीप मिनिस्टर की सलहा के अनुसार राज्यपाल करेंगे इसलिए चीप मिनिस्टर, he is acting as the channel of communication between the governor and council of ministers और चीप मिनिस्टर की जो appointment होती है, यह majority state legislative assembly दोरा होती है पैजे की विधान सबा के भूमत के माद्यम से उन्हीं चुना जाता है नेक्स बात आती है, IGBC Green Patinum Rating IGBC Green Patinum Rating कानला SEZ को मिली है तो फर्स पांग यह भी मालूम होना चाहिए कि यह जो IGBC Green Rating है, यह क्या है This is known as IGBC, stand for Indian Green Building Council Rating Program तो as name itself mentions, जो भी commercial residential factory buildings होती है उसके लिए जो Green Rating दी जाती है इसे हम IGBC Green Rating कहते है IGBC along with Ministry of Commerce and Industry उन्होंने Green SEZ guideline को प्रपोस किया है तो कानला SEZ को IGBC की Green Platinum Rating मिली है हमें जानना ही उतना ही important रहेगा कि कानला पोर्ट की IGBC Platinum Rating किसलिए मिली है तो definitely Green Platinum है, बेल्टिंग के लिए, commercial things के लिए या हम कहेंगे जो भी factories होती है तो कानला SEZ का जो Green Master Planning है, उनकी जो Policy Institute है जो कानला Green Infrastructure डिवलप करने की कानला SEZ की जो ताकत है तो उसके लिए ये Green Rating Patinum मिला है कानला Special Economic Zane सबसे important ये जो बंदरगाह है ये गांदी धाम के नाम से गुजरात में जाना जाता है और ये बंदरगाह गांजी धाम शहर में स्थीथ है सबसे important बात ये इंडिया का multi product special economic zone है It is not responsible for only one product export और वी हम कहेंगे कि it consists of the number of a product maybe gems and jewelry उसकी तो खासियत है Along with the gems and jewelries ये export करने का काम करता है electronic software textile और garment तो कनला के सीज सेट पिक्चर में Indian Green Building Council IGBC का platinum rating उसे मिला है नेक्स बात आती है Exercise Cutlass Express 2021 नाम है Cutlass और Cutlass इस 2021 की exercise ये इस अपरिकन और वेस्टन इंडियन ओशन जो कटी ये रास्ट है उनके भीच में पंड़की जाएगी उसमें बारा कुरु अपरिकी देश सहभा के रूप में काम करेगे लेकिन इंडिया की इसमें जो भूमिका होगी अस्ट्रेनल रोल की तरह होगी तो कट्ल इस इस एक्स्प्रेस एक्सरसाइज 2021 किस समूद्र में या ओसेन में और गनाइज किया जाएगा तो डेफिनेट्ली हिंदी महां सगर होगा उनमें से कुन से रास्ट पार्टिसिपेट होगे पुर्व अप्रिकेन देश हमने ये भी देखा था कि जो भी पार्ट उसमें किय जाएगा ये रहेगे हमारे लिए mostly जो participation रास्ट उसमें भाग लेगे ये western Indian Ocean के बारे में होगे One thing यहां हमें हमारे exam के लिए हमारे सागर प्रोजेक्ट को भी जानना importance होता है सागर प्रोजेक्ट का जो main vision है security and growth for all the region इस्तहत INS इंडिन नेवल सीप तलवार का participation is exercise में इंडिया की इंडियन ओशन रीजन में जो maritime policy है उसके अंतरगत ये parallel run करेगा सागर क्या कहता है सागर का long form होता है security and growth for all the region security and growth for all the region नेक्स बात प्रमोट भगत प्रमोट भगत ये हस्ती पिच्चर में इसलिए है कि 2019 के दिव्यान स्पोस्टमान अब दे येर के लिए उनी चुना गया है तो प्रमोट भागवत ये differently abled जिसे हम दिव्यान ये शब्द का यूज करते है differently abled sportsman होगे 2019 की येर के लिए और ये तोक्यो पेरा लंपिंग में भी सख भागी जरूर है लेकिन हमारे लिए इंडिन स्पोर्ट का जो अवार दिया जाता है ये RPSC Group in Association with Virat Kohli Foundation दोरा जया दिया जाता है तो प्रमोट भागवत ये differently abled sportsman of the year में यहाँ पे काम करेंगे नेक्स बात आती है Vision for Everyone Vision for Everyone ये UN General Assembly ने इस Resolution को अड़ाप्ट किया है Vision for Everyone इसे किस ने प्रमोट किया ये Resolution को स्पांसर किस में या तो वी हाव बंगलादेश, अइंटिग्वा और आईलन इसके बात number of co-sponsor countries है ये UN का ये General Assembly का Resolution लेगली किसी राष्ट के उपर बाइंडिंग नहीं है इस वोलन्टरी लेकिन Vision for Everyone इसलब इसमेंशन कि Almost more than the people या naturally हो या accidentally हो they are suffering from the Vision impairment तो इसके तहत ये Resolution की तहत जो तई किया गया है कि आने वाले समय में there must be some policy from the participating nations to renew or to promotion of a vision next up अगर Vision की बात आती है जो Sustainable Development Goal है जो 17 Goal है 17 Goal में से जो 3 Goal आता है जो ensures the healthy lives and promote the well-being for all the ages इसलिए के Resolution इतना ही इंपोर्टन्स होता है SDG 3 स्वस्त जीवन सूनी चित करें और सभी उम्र के लोगों के लिए कल्यान को बढ़ावा दें Ensure the healthy life and promote the well-being for all the ages UN General Assembly 1945 में स्तापन की गई थी New York में उसका headquarters है UN की जो six organs है उसमें UNG आता है ये United Nation की General Assembly UN का budget Non-permanent members of security councils और Secretary General of UN को appointment करने में महत्व पूर्ण भूमी का दिभाती है नेक्स बात आती है हमारे इसरो के बारे में इसरो का व्यपारिक कारेकरम जो उन्होंने स्टार्ट किया है eight companies के साथ उन्होंने स्टार्ट किया है तो इसका मतलब ये होता है कि इसरो जो space-themed merchandise programs होगे ये हमारे industry के साथ साजा करेंगे इसका मतलब ये होता है जो इसरो के missions है work है उनसे related जो भी प्रोग्राम्स है उनका दीम इस कमपनी के साथ जो भी scale models बनाए जाएंगे टीशिर्स बनाए जाएंगे मग्स बनाए जाएंगे space दीम educational प्रोग्राम्स होगे या science toys होगे यह इस कमपनी इसरो का logo या इसरो का drawing या design उन merchandise product पर लगा के उसको बैच सकता है तो यह था इसरो merchandise program उन्होंने start किया with eight company के साथ और लास उर किया है संसीप ग्रूप संसीप ग्रूप संसीप ग्रूप इसके पिक्चर्स में है कि अने वाले 2024 में उनका plan है संसीप समूव यह सिंगापूर का समूव है और एक सोरूरजा प्रनाली का developer भी है तो इंडोनेसिया के bottom जो द्वीप है island है नैलांग पर दुरियांग कांग के जलाइशे में अल्मोस्ट 4000 एकड में वो floating solar planner बनाने वाले है तो दुनिया का सबसे बड़ा solar planner अगर खापे वर्क आउट हो रहा है तो उसका answer यह होगा यह इंडोनेसिया का जो bottom island है बाटम island के दुरिंग कांग प्रिजर वायर में यह develop हो रहा है उसकी शमता 2.2 gigawatts है और उसका expansion जो आता है यह 4000 एकड में आता है तो यह कब तक complete हो जाए? यह start होगा 2022 में और complete क्या जाएगा 2022 में यह था संसीब स्वन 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 ग्रूप वाला दुनिया का सबसे फ्लोटिं सोलर प्लाइंड बाटम आइलेंड इंडोलिंशा में वर्काउट क्या जाएगा पुरियो मीदर यू आपिर यू अप्रिश्ट यू एफर उड जड्यू झानिवाल कर आपके प्रिदुटHello weather पेस्टुट करते हो तो पोर्षे स्थम्वाइब एक इसले सुटाइब उच्ट प्रिच टूर्प्राइब टूर्प्रेश का इसके पूराइब थे दूर्ण बाते हैं झाल